Hello friends, welcome to Fuzzy and Jazzy Kitty. Friends, आज मैं बैंगल के साथ आपको एक बहुत ही मज़ेदार सा गेम बताने वाली हूँ और ऐसे ही मज़ेदार गेम से आप हमेशा अपडेट रहना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुँचे। तो फ्रेंड्स, आज के गेम के लिए हमें करीब सेवेंटी टू एटी बैंगल्स की ज़रूरत होगी। आज मैं आपको सिक्स मेंबर के हिसाब से ये गेम बताने जा रही हूँ। आपके किट्टी में जितने भी मेंबर होंगे उस हिसाब से बैंगल्स थोड़े से और हमें बैंगल की ज़रूरत पड़ सकती है। और इस गेम के लिए बैंगल के साथ में हमें ज़रूरत होगी दो पीस डाइस की। और चूँकि हमारे सिक्स मेंबर के लिए ये मैं गेम बता रही हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे छः चिट बनाए हैं। और इस one two three four five six ये चिट मैंने बनाए हैं। इस चिट में क्या लिखा है ये मैं आपको आगे बताऊंगी और कैसे खेलना है ये मैं आपको डेमो करके बताती हूँ, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि करना क्या है इस गेम में। तो फ्रेंड्स, जैसे मैं आपको बता रही हूँ सिक्स मेंबर के हिसाब से, तो सपोज़ हमारे छः मेंबर हैं यहाँ किटी में, one two three four five and six. तो फ्रेंड्स, ये जो गेम है ये कोई मिनट वाला गेम नहीं है, कोई टाइम लिमिट नहीं है इसमें। इसमें हर एक मेंबर को एक एक चांस मिलेगा। जैसे मैं बताती हूँ, हम यहाँ से शुरू करते हैं अपने इस मेंबर से। तो इस मेंबर ने डाइस रोल किया, एक साथ दोनों डाइस को चलाया। अगर हमारे पास दो डाइस नहीं हो तो फिर हमें दो दो चांस देना पड़ेगा हर एक मेंबर को। तो जैसे हमारे इस मेंबर ने चांस चला, उनका थ्री प्लस टू फाइव आया है, ठीक है। तो वो फाइव बैंगल, कोई भी बैंगल, इसमें कलर का ऐसा कुछ भी नहीं है, थ्री फाइव ये बैंगल इन्होंने रख लिया। फिर नेक्स्ट इन्होंने चला डाइस, इनका आया सिक्स और वन सेवन, तो यहाँ से उन्होंने three six and one seven bangle रख लिया। नेक्स्ट का आया नाइन, तो नेक्स्ट ने नाइन बैंगल यहाँ पे अपना रख लिया। फिर नेक्स्ट चला टू, तो उन्होंने टू बैंगल यहाँ पे रखा। फिर इनका चांस है, इन्होंने डाइस रोल किया, इनका आया सिक्स, तो इन्होंने सिक्स बैंगल यहाँ पे रखा। अब इनका लास्ट मेंबर का चांस है, उन्होंने चला, उनका आया टू और वन थ्री, ठीक है। अब ये तो सारे बैंगल सारे मेंबर ने उठा लिए हैं। अब क्या है कि विनर कैसे डिसाइड होगा, कैसे पॉइंट काउंटिंग होगा, तो उसके लिए क्या करना है, मैं अब फ्रेंड्स, अब डाइस का काम नहीं है, ठीक है। अब क्या मेंबर, जैसे सबसे पहले शुरुआत इस मेंबर ने की थी, अब इस मेंबर को क्या करना है, यहाँ से एक चिट उठाना है, ठीक है। इस चिट में मैंने क्या लिखा वो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे हमारे सिक्स मेंबर खेल रहे हैं तो हर एक मेंबर का यहाँ उनके नाम का मैंने चिट बनाया है। अगर हम लोग आठ मेंबर खेल रहे हैं या दस मेंबर खेल रहे हैं तो उन दस मेंबर के नाम के दस चिट बनेंगे, वो यहाँ रखा जाएंगे। अब जैसे इस मेंबर ने सबसे पहले चला था तो अब चिट उठाएंगे ये मेंबर, ठीक है। अब ये मेंबर के पास में आया है लिखा हुआ राखी नेम, ठीक है। अब क्या है कि ये मेंबर, सब मेंबर के कुछ कुछ नाम है, सारे एक मेंबर के कुछ कुछ नाम होंगे। अब क्या है, राखी, राखी जो मेंबर है, अगर इनका ये खुद अपना ही नाम का अगर ये चिट उठाती हैं तो बैंगल की काउंटिंग ऐसे होगी जैसे हम ऐसा मानते हैं कि हमारी यही मेंबर इन्हीं का नाम राखी है, ठीक है। तो और इसमें आया है चिट, इनका अपने ही नाम का चिट आया, क्योंकि सारे मेंबर का एक एक नाम का चिट है, हो सकता है इनका दूसरे नाम का भी चिट आता, वो मैं अगले राउंड के लिए बता, अगले बार के लिए बताती हूँ। अभी मैं बताती हूँ कि इनका ही नाम राखी है। तो इनके पास जो बैंगल है टू फोर और वन फाइव, ये इनका खुद का बैंगल प्लस जिनके नाम का ये चिट आया, यानी इनके खुद के नाम का चिट आया है, तो इनके पास खुद के पास फाइव बैंगल है, तो इनका खुद का फाइव बैंगल और चिट में इनका नाम है इसलिए फाइव बैंगल, तो ये टेन बैंगल ये राखी का हो गया है। अब ये क्या है चिट, ये वापस फोल्ड होके ये वापस इसमें चले जाएगा। हमारे इस मेंबर का नाम राखी है। अब जैसे हमारे इस मेंबर के लिए निकलेगा एक चिट, जैसे टीना, तो ये हमारे इस मेंबर का नाम है अर्चना। सपोज़ हमारे इस मेंबर का नाम है अर्चना और इनके पास आया है टीना नाम का चिट और हमारी इस मेंबर का नाम टीना है। तो ये है अर्चना जिनके पास बैंगल है टू फोर सिक्स एंड सेवन। ये हमारी अर्चना है जिनके पास सेवन बैंगल है और इन्होंने चिट उठाया है टीना का। तो हम देखेंगे टीना के पास कितना बैंगल है। तो ये टीना है, टीना के पास बैंगल है थ्री, तो ये थ्री और सेवन, ये इनका हो गया टेन स्कोर हो गया। और यहाँ पे राखी का कितना स्कोर हुआ था हमारा, राखी का भी टेन स्कोर हुआ था। तो अब फिर यहाँ से हम इस मेंबर का देखेंगे, ये चिट वापस से फोल्ड होके इसी में रखा जाएगा। अब ये मेंबर एक चिट उठाएंगे, जैसे ये वाला चिट इन्होंने उठाया, इनका खुद का बैंगल है two four six eight and nine, इनका खुद का बैंगल है नाइन।
और इन्होंने चीट उठाया है प्रियंका का। तो प्रियंका हमारी ये वाली मेंबर का नाम प्रियंका है। तो इनका खुद का बैंगल है नाइन और प्रियंका का जितना बैंगल है nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen and fifteen. तो हमारे इस मेंबर का नाम इस मेंबर के पास में फिफ्टीन बैंगल हो गए हैं। तो हमारे इस गेम की विनर जैसे सबका लाइन से हम पॉइंट काउंटिंग कर लेंगे, बैंगल काउंटिंग कर लेंगे इस तरह से, जिनका सबसे मैक्सिमम बैंगल होगा वो इस गेम के विनर होंगे। अभी जैसे मैंने तीन फ्रेंड्स का कैलकुलेशन किया है, उसमें इनका फिफ्टीन आ रहा है, तो अभी तक के हिसाब से ये मेंबर इस गेम के विनर है। तो इसमें करना यही है फ्रेंड, एकदम सिंपल से कि जो मेंबर जिस मेंबर का चीट उठाएँगे उनका खुद का बैंगल और जिस मेंबर का वो चीट उठाते हैं उनके पास कितना बैंगल है, वो दोनों बैंगल जब काउंट हो जाएगा तो एक्चुअल स्कोर जो होगा, टोटल नंबर ऑफ बैंगल होगा, वही उनका पॉइंट होगा। Thank you.